नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का CUET study capital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। यहाँ हम बात करेंगे जियोग्राफी MA MSc के एंट्रेंस के रिगार्डिंग 2025 का जो हमारा एंट्रेंस होने वाला है उसको कैसे हमें प्रिपेयर करना है, किस प्रकार से किस स्ट्रेटजी के साथ आगे बढ़ना है, आज उसकी बात होगी। तो बने रहिए हमारे साथ। किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने से पहले उसका एक ब्लूप्रिंट होना है ज़रूरी होता है। हमें पता होना चाहिए कि किस प्रकार से आगे बढ़ना है, उसका सिलेबस क्या है, कैसे कैसे हम अपना प्लानिंग बनाएंगे, किस प्रकार से हमारा सेल्फ सेल्फ स्टडी का जो हम खुद से तैयारी करेंगे, किस प्रकार से हम उसको कवर करेंगे, किस प्रकार से हमारा टाइमिंग होगा, तो वगैरह वगैरह तमाम तरह की चीज़ें हमें पहले तैयार करनी होती है। तो हम क्या करते हैं, हमारा काम है कि अपने स्टूडेंट्स का आपका मदद करना, ताकि आपको ज़्यादा बर्डन ना लेना पड़े और चीज़ें सिंप्लीफाई हो जाए, आपको एक मेंटरशिप प्रोवाइड हो जाए। इसी रिगार्डिंग आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि हमारा जो ज्योग्राफी का है उसका सिलेबस क्या है। बिना सिलेबस का तो कुछ होगा नहीं। हमें अगर आगे बढ़ना है, एक एक सिस्टमेटिक वे में आगे बढ़ना है, तो पहले हमें सिलेबस डिस्कस करनी होगी। तो आज हम इसी के रिगार्डिंग सिलेबस को देखते हैं कि geography M M S C geography का 2025 का बेसिकली, क्योंकि सिलेबस चेंज होती रहती है, 25 का सिलेबस हमारा कैसा है, किस प्रकार से हमें काम करना है। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमारा डिटेल दिया हुआ है। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, that is nine double three six two five seven three four two. आप हमसे यूट्यूब के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, हमारे वेबसाइट के थ्रू, हमारे सॉफ्ट एप्लीकेशन के थ्रू भी जो कि हमारे प्ले स्टोर में अवेलेबल है, वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। और हमारे स्टूडेंट्स के लिए एक आप मेरे तरफ से आपको सलाह है कि अगर आपके अलावा भी जो आपके फ्रेंड्स हैं और जो वैसे लोग हैं जो तैयारी करना चाहते हैं उन तक भी इंफॉर्मेशन पहुंचे, तो आप इसको शेयर कर दीजिए, वीडियो को बेल आइकन दबा दीजिए, लाइक कर दीजिए, ठीक है, ताकि आपके अलावा आपके फ्रेंड्स तक भी इंफॉर्मेशन पहुंचे, उनको भी ज्योग्राफी का सिलेबस पता चले और उनकी भी तैयारी एक अच्छे वे में पूरी पूरी हो जाए। तो बात करते हैं अगर हमारे ज्योग्राफी के सिलेबस की, तो हमारा जो सिलेबस है वो तीन पार्ट में बटा हुआ है। हमारा सिलेबस तीन पार्ट में बटा हुआ है। एनटीए ने हमारे ज्योग्राफी को जो कोड दिया है वो है H U Q P O eight P zero eight, ठीक है, पी ओ नहीं सॉरी पी जीरो एट। इसके सिलेबस को, I mean geography के सिलेबस को तीन पार्ट में डिवाइड किया है। पहला है फिजिकल ज्योग्राफी, जिसको हिंदी में भौतिक भूगोल बोला जाता है। दूसरा है ह्यूमन ज्योग्राफी, हिंदी में इसे मानव भूगोल बोला जाता है। और तीसरा हमारा ज्योग्राफिक टेक्निक। सिंपल वर्ड में टेक्निक क्या होता है, मतलब प्रैक्टिकल वाला पोर्शन, प्रायोगिक भूगोल वाला पोर्शन। तो अब हम देखते हैं कि हमारा सिलेबस कैसा है।
कौन कौन से टॉपिक्स हैं, कौन कौन से यूनिट्स हैं, उसको हम देखते हैं। हमारे एंट्रेंस में, हमारे ज्योग्राफी के एंट्रेंस में टोटल 75 क्वेश्चंस रहने वाले हैं, 75 क्वेश्चंस रहने वाले हैं और सभी क्या होंगे, एमसीक्यू होंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। इसमें हमें आंसर राइटिंग नहीं करनी है, हमें बस क्लिक करना है अपने करेक्ट ऑप्शन को। और बाइलिंगुअल होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में हमें क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जाएंगे, तो आप अपने अनुसार चेंज कर सकते हैं, अपने अनुसार आप लैंग्वेज को ऑप्ट कर सकते हैं और आंसर को कर सकते हैं। तो ये हमें फैसिलिटी एनटीए प्रोवाइड कराता है। अब हमारा काम रहता है कि हम किस प्रकार से सिलेबस हमें कवर करना है, तो वो सिलेबस भी आगे दिया हुआ है, तो उसको हम देखते हैं। देखिए, सबसे पहले पार्ट ए में आइए। पार्ट ए जिसे फिजिकल ज्योग्राफी का पोर्शन है, जो फिजिकल ज्योग्राफी जिसको बोला गया है, पार्ट is physical geography. इसका सेक्शन वन है, पहला सेक्शन है जियोमॉर्फोलॉजी, भौतिक जिसको हम भू आकृति विज्ञान बोलते हैं। इसमें हमें क्या क्या देखना है, तो इसमें सबसे पहले हमें solar system and earth, earth का ओरिजिन और इसके रिगार्डिंग थ्योरीज, अर्थ का interior, geological time scale, material, mineral, rock, जो हमारे तीन टाइप के रॉक्स हैं उसे देखना है, और अर्थ का कॉन्फ़िगरेशन, वेगनर का theory, plate tectonic theory, sea floor separating theory, ये सभी हमें पहले यूनिट में कवर करनी है। नेक्स्ट है हमारा इंडोजेनिक प्रोसेस, मतलब पृथ्वी के अंदर से जो प्रोसेस होता है, जो चेंजेस आती हैं, उसको हमें कवर करना है। इसके रिगार्डिंग फोल्ड, फॉल्ट, डोम और जितने भी लैंडफॉर्म इंडोजेनिक प्रोसेस के थ्रू फॉर्म होता है उसकी इसमें स्टडी करनी होती है। अर्थक्वेक, वॉल्केनो और जितने भी इसके थ्रू बैथोलिथ, फैकोलिथ, लैपोलिथ, मतलब ये सभी लैंडफॉर्म है जो इंट्रूसिव लैंडफॉर्म से वॉल्केनो के थ्रू बनते हैं। और साथ ही साथ लावा प्लेटो, विशाल प्लेटो, तमाम जैसे लैंडफॉर्म्स हैं जो हमारा वॉल्केनो बनाता है, उसको हमें स्टडी करना होता है। और इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं कि कहाँ कहाँ पर वॉल्केनो आता है, कहाँ कहाँ पर आ, हमारे लैंड लैंडफॉर्म्स आते हैं, अर्थक्वेक्स आते हैं इन द सेंस, और किस तरह से लैंडफॉर्म क्रिएट होते हैं, आई I mean mean, ठीक है। तो ये हमें देखना है। एक्सोजेनिक प्रोसेस देखनी है कि पृथ्वी के बाहर से जो फोर्स जनरेट होता है उससे किस प्रकार के चेंजेस आती हैं, किस प्रकार के लैंडफॉर्म बनती है, वेदरिंग क्या होता है, मास वेस्टिंग क्या होता है, उसके रिजल्टेंट लैंडफॉर्म्स कौन कौन से हैं, ठीक है, what is regolith, soil formation किस प्रकार से होता है, जियोमॉर्फिक एजेंट कौन कौन से हैं और उसके थ्रू इरोजन किस किस प्रकार से होता है। यहाँ पर देख लीजिए fluvial, glacial, coastal, arid and karst, यानी कि ग्राउंड वाटर में किस प्रकार से आ, हमारा वेदरिंग इरोजन होता है, इसे कवर करना है, ठीक है। तो ये हमारा जियोमॉर्फोलॉजी का सिलेबस है।
नेक्स्ट चलते हैं, दूसरा जो हमारा सेक्शन है दैट इज क्लाइमेटोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, ठीक है। क्लाइमेटोलॉजी मतलब मौसम विज्ञान, मौसम में किस प्रकार का परिवर्तन होता है, कौन-कौन सी फिनोमिनाज हमारे एक्टिविटीज होती हैं हमारे वायुमंडल में, उसको हम देखते हैं। क्लाइमेटोलॉजी में है सबसे पहला हमारा सेक्शन यूनिट है that is element of weather and climate. इसमें हम हमारा एटमॉस्फेयर कितने ले, लेयर्स में डिवाइड है, उसके कौन-कौन से फीचर्स हैं, इसे हम पढ़ना है, इसे हमें कवर करना है। ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, जितने भी तमाम हमारे लेयर्स हैं, होमोस्फेयर, हेट्रोस्फेयर क्या है, ये सभी देखना है, उसके फीचर्स को देखनी होती हैं। हीट बजट क्या है, किस प्रकार से इंसोलेशन होता है और किस प्रकार से टेरेस्ट्रियल रेडिएशन होता है, पृथ्वी से किस प्रकार से हीट बाहर जाता है, ये सभी हमें देखना है, कवर करना होता है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों को देखना है। विंड कैसे होता है, प्रेशर्स क्या होते हैं, इसका डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार का है, अर्थ का टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर इन्वर्जन क्या है, लोकल एंड पीरियोडिक विंड्स क्या है, इसे हमें कवर करनी है। ये हमारे सिलेबस में प्रोवाइड कराया गया है यूजीसी के द्वारा। नेक्स्ट है एटमॉस्फेरिक मॉइस्चर, ह्यूमिडिटी क्या है, what is absolute humidity, relative humidity, specific humidity, condensation क्या है, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल क्या है, मानसून क्या है, क्योंकि इंडिया हमारा मानसूनल कंट्री है, मानसून को भी अच्छे से पढ़ना है, इसके तमाम थ्योरीज हैं उसको कवर करनी है। ये हमारा सिलेबस में दिया गया है। फिर एयर मास, एयर मास जैसे कि warm air mass, cold air mass, maritime air mass, continental air mass, तमाम तरह के एयर मासेस हैं, इसको डिटेल में स्टडी करना है। इससे रिगार्डिंग जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ना छूटे, इसलिए इसे पढ़ना काफ़ी ज़रूरी होता है। और एंसो, एल नीनो, ला नीना, ये सभी कुछ जियोग्राफिक फिनोमिना है, काफ़ी इंपॉर्टेंस है, रखता है ये अभी के लिए भी और आगे के लिए भी, क्योंकि ये बेस है, ज्योग्राफी का बेस है, इसके बिना आप ज्योग्राफी कंसीडर नहीं कर सकते हैं। फिर क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन, कोपेन, थॉर्नवेट, कई सारे त्रिवाठा, त्रिवार्था वगैरह, फिर हमारे आर एल सिंह जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी ज्योग्राफी के प्रोफेसर थे वो, और कई सारे ऐसे स्कॉलर हैं जिन्होंने अपना दिया था, अपना क्लासिफिकेशन दिया है, लेकिन फिलहाल हमारे सिलेबस में कोपेन और थॉर्नवेट को कवर करना है, तो ये हमारे सिलेबस में है, ठीक है। और आ, हमारे जैसे कि क्लाइमेट का इम्पैक्ट हमारे ह्यूमन के लाइफ में क्या है, ये सभी हमारे सिलेबस में है। नेक्स्ट चलते हैं, अब हमारा नेक्स्ट जो हमारा सेक्शन है that is oceanography, that is oceanography. तो ओशनोग्राफी में हमें सरफेस कॉन्फ़िगरेशन देखना है, किसका, ओशन का। जिस प्रकार जियोमॉर्फोलॉजी में हम सरफेस का देखते हैं, उसी प्रकार ओशनोग्राफी में हम ओशन के बॉटम का कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं। Hypsographic curve, shelf, slope, abyssal plain, trench, deep, ये सभी क्या होते हैं, ये सभी इनका डिस्ट्रीब्यूशन, ये होते क्या है, इनका परसेंट कितना है, इनका इंपॉर्टेंस क्या है, ये सभी हमें देखना है। फिर ओशियन में टेम्परेचर और सैलिनिटी का डिस्ट्रीब्यूशन देखना है।
इसके इसके रिगार्डिंग जितने फैक्ट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको कवर करनी है। ओशन का सर्कुलेशन देखना है, वेव क्या होता है, करंट क्या होता है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, टाइड्स क्या है, टाइड्स के रिगार्डिंग थ्योरीज क्या है, ये सभी हम कवर करेंगे। मरीन डिपॉजिट, कोरल रीफ क्या होता है, मरीन डिपॉजिट कितने टाइप के होते हैं, सिलिकस डिपॉजिट क्या है, कैलकेरियस डिपॉजिट क्या है, ये सभी तमाम चीज़ें हमारे सिलेबस में दिया गया है। कोस्टल इन्वायरमेंट क्या होता है, ये सभी हमें कवर करनी होती है। ओशन रिसोर्स क्या है, ठीक है, तो दैट इज ओशनोग्राफी। अगला है हमारा जो जो कि हमारा फिजिकल ज्योग्राफी का सेक्शन फोर है, वो है हमारा बायोजियोग्राफी। इसमें हमें बायोस्फीयर के बारे में पढ़ना है, ठीक है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, कंपोनेंट क्या है, इकोसिस्टम इकोलॉजी क्या है, मेजर बायोम्स कितने टाइप के बायोम हमारे अर्थ सरफेस में पाए जाते हैं, फिर इसके फंक्शंस क्या क्या है, what is trophic level, what is energy flow cycle, geochemical cycle, इसमें carbon cycle, nitrogen nitrogen cycle, oxygen cycle, फिर food chain, food web, ecological pyramid वगैरह वगैरह चीज़ें हम कवर करेंगे। काफ़ी अच्छे से इसको डिटेल में हम देखेंगे। ये हमारा सिलेबस है और ये बायोजियोग्राफी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आ, क्योंकि ये अभी रिसेंट ट्रेंड में इसका इंपॉर्टेंस बढ़ता जा रहा है, इसके पोर्शन, नंबर ऑफ क्वेश्चंस इससे ज़्यादा देखे जा रहे हैं, पहले इसका पोर्शन थोड़ा कम हुआ करता था। फिर ह्यूमन का इंटरेक्शन हमारे नेचर के साथ कैसा है, इन्वायरमेंट एथिक्स क्या है, इन्वायरमेंटल हैजार्ड्स कौन कौन से हैं, डिजास्टर कौन कौन से हैं, पॉल्यूटेंट्स कौन कौन से हैं और कौन कौन से पॉलिसीज हैं इसके रिगार्डिंग, हमारे पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के रिगार्डिंग कि हमारे नेचर किस तरह से ख़त्म किया जा रहा है, इसका मतलब कि इस, इस, इसका शोषण किया जा रहा है, तो उसके रिगार्डिंग कई सारे थ्योरीज और कई सारे हमारे लॉज बने हुए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, उसको हम देखेंगे, पॉलिसीज को देखेंगे। उसके बाद हमारा फिजिकल ज्योग्राफी ऑफ इंडिया है। फिजिकल ज्योग्राफी ऑफ इंडिया का पोर्शन है जिसमें land diversity, geological structure, physical feature and division, drainage pattern, soil, natural vegetation मतलब वनस्पति और नदियाँ, यहाँ का फिजियोग्राफी क्या है, भू आकृति क्या है, इसको वहाँ यहाँ के चट्टान कितने हैं, कौन कौन से हैं, इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, ये सभी देखना है। क्लाइमेट को देखना है, यहाँ का, यहाँ पे किस किस प्रकार का क्लाइमेट है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, रेनफॉल का पैटर्न क्या है, फिर मिनरल और पावर रिसोर्स क्या है, संसाधन का वितरण, खनिजों का वितरण किस प्रकार से है, तो ये हमारे सिलेबस में है और ये हमारा फिजिकल ज्योग्राफी का सिलेबस है। इतना अगर हम कर लेते हैं तो हम फिजिकल से आ, फिजिकल हमारा अच्छे से कवर हो जाएगा। जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है वो है, नेक्स्ट पार्ट क्या है हमारा, दैट इज ह्यूमन ज्योग्राफी, वो पार्ट बी है। पार्ट बी हमारा ह्यूमन ज्योग्राफी है, जिसमें पहला सेक्शन है ह्यूमन ज्योग्राफी का पहला सेक्शन है ज्योग्राफिकल थॉट, जिसमें nature and scope of geography, इसका हिस्टोरिकल ओवरव्यू, फिर आ, इसके ब्रांचेस को देखनी है, जैसे कि कितने थॉट प्रोसेस है, कितने स्कूल्स ऑफ थॉट हैं, German school of thought, French school of thought, Russian school of thought, British school of thought, Indian school of thought, तमाम चीज़ें हमें देखनी है, ठीक है। और कंट्रीब्यूशन देखना है रोमन का, ग्रीक का, चाइनीज का, इंडियन स्कॉलर का, इन सभी को देखना है। मॉडर्न ज्योग्राफिकल ट्रेंड्स को देखना है, पैराडाइम को भी हमें देखना है। ज्योग्राफी में जो ड्यूअलिज्म है उनको देखना है, फिजिकल ज्योग्राफी, फिजिकल और ह्यूमन में क्या डिफरेंस है, रीजनल और सिस्टमेटिक ज्योग्राफी में क्या डिफरेंस है, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव में क्या डिफरेंस है, क्या सिमिलरिटी है, आइडोग्राफिक एंड नोमोथेटिक में क्या सिमिलरिटी है, ये क्या होती हैं, ठीक है, इनको मानने वाले कौन कौन से ज्योग्राफर हैं, कौन इसको डिनाई करते हैं, ये तमाम चीज़ें हमें कवर करनी होती हैं, ठीक है। फिर नए कुछ ज्योग्राफिकल पैराडाइम है, फॉर एग्जांपल जैसे कि पॉजिटिविज्म, पॉजिटिविज्म हो गया, बिहेवियरिज्म हो गया, ह्यूमनिज्म हो गया, स्ट्रक्चरलिज्म, फेमिनिज्म वगैरह हो गया, पोस्ट मॉडर्निज्म हो गया, ठीक है, ये सभी चीज़ें हमें कवर करनी है। नेक्स्ट हमारा जो है वो पॉपुलेशन ज्योग्राफी, इसमें हमें पॉपुलेशन के थ्योरीज के साथ साथ recent data, recent census data, data को भी हमें देखते हुए चलना होता है। तो इसमें हमें हमारा डिवीजन ऑफ मैनकाइंड देखना है कि कितने रेशियल ग्रुप्स हैं, उनका कल्चर, सिस्टम, कैरेक्टरिस्टिक्स और इनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, ह्यूमन अपने इन्वायरमेंट से किस प्रकार एडप्ट करता है ये देखना है, ग्लोबलाइजेशन ऑफ कल्चर क्या होता है, लैंग्वेज और कम्युनिकेशन बेल्ट क्या क्या है, ये सभी हमें कवर करनी है। फिर पॉपुलेशन का डेंसिटी देखना है, कौन कौन से फैक्टर हैं जो पॉपुलेशन को इंक्रीज करते हैं, पॉपुलेशन कंपोजिशन क्या है, पॉपुलेशन के थ्योरीज क्या क्या है, हेल्थ एंड वेलबींग को देखना है, किस प्रकार से पॉपुलेशन ह्यूमन को अफेक्ट कर रहा है इसको देखना है। तो ये हमारे सिलेबस में ऐड किया गया है। हमारे सिलेबस में माइग्रेशन है, सेटलमेंट है, रूरल अर्बन सेटलमेंट है, उसका पैटर्न्स को हमें स्टडी करना है, पॉपुलेशन पॉलिसीज को देखना है क्योंकि पॉपुलेशन पॉलिसीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर तो 2000 में हमारा पॉपुलेशन पॉलिसीज आया था वो इंपॉर्टेंट है, उससे पहले ही पॉलिसीज आ चुकी हैं, इससे क्वेश्चन बनते हैं। फिर इलेक्टोरल ज्योग्राफी, ठीक है, इलेक्टोरल ज्योग्राफी रिसेंट हमारा सिलेबस में ऐड किया गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है। रिसेंट हमारा जो आ, आप जब असिस्टेंट प्रोफेसर में जाओगे या बाद में यूजीसी नेट दोगे, इसमें भी इसका पोर्शन अब काफ़ी बढ़ाया जा रहा है, ठीक है, नए नई चीज़ों को ऐड किया जा रहा है, तो ये भी हमारे सिलेबस में अच्छी बात है। जियो पॉलिटिक्स का ये पोर्शन है, फ्रंटियर और बाउंड्री में क्या अंतर है, और जियो पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट, ये तमाम चीज़ें हमें कवर करनी है। थोड़ा इसमें रिसेंट ट्रेंड्स को भी देखना है, रिसेंट डाटा का भी एड ऑन होगा इसमें। फिर ज्योग्राफी ऑफ रिसोर्स देखना है, Nature and component of resource, इसका क्लासिफिकेशन, रिसोर्स का एंड इन्वायरमेंटल, कौन से रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस है, बायोटिक एबायोटिक रिसोर्स हैं, वाटर, फॉरेस्ट, सॉइल रिसोर्स को देखना है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन, सिग्निफिकेंस और इससे रिलेटेड जितने चीज़ें हैं उसको इसमें कवर करना होता है। नेक्स्ट है एक्सप्लॉयटेशन ऑफ रिसोर्स, रिसोर्स का किस प्रकार से दोहन हो रहा है, किसके द्वारा, तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ के द्वारा। क्या क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन, माइनिंग, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल इन्फ्लुएंस में जो रिसोर्स का दोहन किया जा रहा है, इसमें हमें कवर करना होता है। ठीक है, जितने भी इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम है उसको हमें कवर करना है इस वाले सेक्शन में। नेक्स्ट है हमारा इकोनॉमिक ज्योग्राफी। नेक्स्ट है हमारा इकोनॉमिक ज्योग्राफी। तो इकोनॉमिक ज्योग्राफी में sector of economic activity, sector in the sense primary, secondary, tertiary, quaternary, ये जो भी सेक्टर है, collars, golden collar, yellow collar, brown collar, जितने भी कॉलर्स हैं इनको स्टडी करना है, इनको देखना है। और एग्रीकल्चर को देखना है, प्राइमरी क्रॉप को देखना है, रबी क्रॉप क्या होता है, खरीफ क्रॉप क्या होता है, कौन कौन से इनके अंदर आते हैं, तमाम जो हमारे क्रॉप्स हैं, जो फूड क्रॉप्स हैं, जो कैश क्रॉप्स हैं, इनका इंपॉर्टेंस क्या है, इनका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इनका फेवरेबल कंडीशन क्या है, ये देखना होता है। Mining economy, fuel and power resource of the world, industry को देखना है, फिर इनका लोकेशन, कितने इंडस्ट्रियल सेक्टर्स हैं, कितने इंडस्ट्रियल बेल्ट्स हैं, और रिसेंट ट्रेंड्स को भी देखना है किसका, इंटरनेशनल ट्रेड का, फिर ट्रेड रूट्स को देखना है, ट्रेड्स का रिसेंट ट्रेंड को देखना है, ट्रांसपोर्ट, इसका सिग्निफिकेंस, इसका जो फैक्टर्स जो अफेक्ट करते हैं, ये सभी हमारे सिलेबस में ऐड किया गया है। ठीक है, वर्ल्ड का जो रूट है डब्ल्यू टी ओ, इसका इंपॉर्टेंस, इसका इन्वॉल्वमेशन हमारे ट्रेड में, हमारे ट्रेड के पैटर्न में, हमारे इकोनॉमी के पैटर्न में क्या है, तो ये हमारे सिलेबस में है, ह्यूमन ज्योग्राफी के सिलेबस में है। नेक्स्ट हमारा आ जाता है ह्यूमन ज्योग्राफी ऑफ इंडिया। जिस प्रकार से फिजिकल में फिजिकल ज्योग्राफी ऑफ इंडिया दिया है, ह्यूमन में ह्यूमन ज्योग्राफी ऑफ इंडिया है। तो इंडिया के रिगार्डिंग हमें ह्यूमन पर्सपेक्टिव से ज्योग्राफी का अध्ययन करना है, जैसे कि कल्चरल लैंडस्केप को देखना है, population growth, distribution, density, composition, settlement वगैरह, अर्बनाइजेशन को देखना है, एग्रीकल्चर देखना है, major crops, green revolution, regionalisation, industrial development, इसका location, distribution, iron, steel, cement, cotton, textile, sugar, ये जितने भी इंडस्ट्रीज हैं इन, इनका हमें प्रॉपर अध्ययन करना होता है। फिर transportation, rail networks, railway, roadways, waterway, airway, pipeline, जितने भी तमाम हमारा ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क है ये हमारे सिलेबस में दिया गया है। रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग, ये काफ़ी इंपॉर्टेंस है, प्लानिंग का पोर्शन काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है, फाइव ईयर प्लान्स को पढ़ना है, जितने भी हमारे आ, प्लानिंग कमीशन के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया है वो देखना है। जियोग्राफी में कौन कौन सा इंपॉर्टेंस थ्योरी है इसके रिगार्डिंग वो हमें कवर करना होता है। इसके बाद हमारा अंतिम सेक्शन आता है, वो है ज्योग्राफिकल टेक्निक। क्योंकि इतना कवर करना जितना देखने में आपको आसान लग रहा है उतना आसान होता नहीं है। इसे कवर करना काफ़ी एक लेंदी काम है। इसे प्रॉपर वे में ना पढ़े तो हम डाइवर्ट भी हो सकते हैं। तो ये काफ़ी एक मेंटेन तरीके से, एक सिस्टमेटिक वे में पढ़ना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। टेक्निक में कार्टोग्राफी इंपॉर्टेंस हो जाता है, मतलब कि मैप मेकिंग किस प्रकार से किया जाता है, art and science of map making को कार्टोग्राफी बोला जाता है। मैप बनाने का एक साइंस है ये। इसका एलिमेंट्स कौन कौन से हैं मैप साइंस बनाने के, element of map making, concept and scale, scale को देखना है। एक तो कार्टोग्राफी का कॉन्सेप्ट देखना है, दूसरा scale, different type of scales को देखनी है, ठीक है। फिर construction of scale, enlargement, reduction of map, map को इनलार्ज और रिड्यूस कैसे किया जाए, टाइप्स ऑफ स्केल क्या होते हैं, ये सभी हमें कवर करनी है। इसके मेथड मेथड्स को देखना है, मैप जनरलाइजेशन को देखना है, प्रोजेक्शंस को देखना है, प्रोजेक्शन का कंस्ट्रक्शन, प्रॉपर्टीज, लिमिटेशन, क्योंकि हर एक प्रोजेक्शन का अपना एक लिमिटेशन होता है। कुछ इसके आ, कुछ उसके पॉजिटिव साइंस होते हैं तो कुछ नेगेटिव साइंस भी होते हैं। सारे प्रोजेक्शन को हम हर जगह यूज नहीं कर सकते हैं, तो इसकी स्टडी हमें करनी होती है। तमाम प्रोजेक्शन है, जैसे for example zenithal, conical, cylindrical और भी कई तरह के प्रोजेक्शन है। इसके सब टाइप्स हैं, इसके बेनिफिट और इनके डिमेरिट दोनों को हमें देखना होता है। फिर method for showing relief, relief को किस प्रकार से कौन कौन से मेथड से शो किया जा सकता जा सकता है, hachure, shading and contour method के द्वारा। कंटूर का इंटरपोलेशन कैसे होता है, प्रोफाइल, सीरियल प्रोफाइल और कंपोजिट प्रोफाइल, तमाम तरह के प्रोफाइल्स हैं, उसको कैसे पढ़ा जाए। टोपोसीट का स्टडी और physical and cultural topographic sheet, इसको कैसे पढ़ा जाए, इससे रिगार्डिंग कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, ये हमारा सिलेबस है। किसका? तो general principle and classification of projection का। नेक्स्ट, वेदर मैप के थ्रू वेदर डाटा का अध्ययन कैसे किया जाता है, इसके मेथड और इंस्ट्रूमेंट्स को शामिल किया गया है। For example construction of climograph, hythergraph, isotherm, isobar, isohyet, weather map का सिंबल कौन सिंबल कौन कौन सा यूज किया जाता है, इसका इंटरप्रिटेशन कैसे होता है डेली बेसिस पे, तो ये हमारे सिलेबस में है, ठीक है। नेक्स्ट है सर्वेइंग टेक्निक, मतलब सर्वेइंग पढ़ना है। दो तरह का सर्वेइंग होता है, एक चेन एक टेप सर्वेइंग होता है, एक जियोडेटिक सर्वेइंग होता है। तो हमें इसके बारे में पढ़ना है, टाइप्स पढ़ना है, इसके इंस्ट्रूमेंट्स कौन कौन से यूज करते हैं, डाटा कलेक्शन कैसी होगी, ठीक है, कंपास सर्वे क्या होता है, प्लेन टेबल सर्वे क्या होता है, लेबलिंग क्या होता है, ठीक है, ईडीएम क्या होता है, ये सभी हमें देखना है। थियोडोलाइट क्या होता है, इसका इससे थ्रू सर्वे कैसे किया जाता है, ये हमें कवर करना होता है। Statistical technique, mean, median, mode, ठीक है, हिस्टोग्राम क्या है, सेंट्रल टेंडेंसी क्या होता है, रिग्रेशन, कोरिलेशन, ये तमाम चीजें हमारे इस पोर्शन में आ जाएगी, ठीक है। प्रोबेबिलिटी, तो ये सभी सैम्पलिंग टेक्निक्स कौन कौन से, किस किस प्रकार से प्रोबेबिलिटी, नॉन प्रोबेबिलिटी टाइप के सैम्पलिंग है, ये सभी इस यूनिट में हम लोग कवर करेंगे। और अंत में, अंत में जो सबसे इंपॉर्टेंट है दैट इज रिमोट सेंसिंग का पोर्शन, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये रिसेंट जो हमारा डिजिटल ज्योग्राफी जो सबसे इवॉल्व, इवॉल्व करने वाली जो एक डिसिप्लिन के रूप में आगे आ रही है, उसका ये पोर्शन है। तो इसमें हमें क्या क्या देखना है, इसमें हमें रिमोट सेंसिंग और इसके प्रिंसिपल क्या क्या है, एरियल फोटोग्राफी क्या है, सैटेलाइट इमेजरी क्या है, किस किस टाइप से एरियल एरियल फोटोग्राफी के टाइप्स कौन कौन से हैं, सैटेलाइट इमेज का कौन कौन सा बेनिफिट है, एरियल फोटोग्राफी और सैटेलाइट इमेजरी में कौन ज़्यादा बेनिफिशियल है, कितने टाइप्स होते हैं, कहाँ कहाँ से इसका कलेक्शन होता है, कितने मेथड्स हैं, ये इसके स्टडी होगा, डिटेल में स्टडी होगा। जीआईएस क्या होता है, geographic information system, vector data, raster data क्या है, इसका डिफरेंस क्या है, जीपीएस क्या होता है, जीएनएस क्या क्या होता है, what is IRNSS, तमाम तरीके के जीपीएस हैं। जीपीएस का बेनिफिट क्या होता है, what is X Y Z coordinate, किस प्रकार से जीपीएस डाटा कलेक्ट करना है, करता है। तो ये हमारा सिलेबस है, ठीक है। तो इसी तीन पार्ट में <coughs> part A, B and C, इसके अंदर कई सब यूनिट के थ्रू हमारे सिलेबस को एनटीए द्वारा, यूजीसी के द्वारा डिजाइन किया गया है। तो ये हमारे, हमें कवर करना होता है। अगर हम ये कवर कर जाते हैं अच्छे तरीके से तो आ, एक कॉन्फिडेंट डेवलप हो जाता है और हमें लगता है कि हमारा एग्जाम अच्छा जाएगा और हमें क्वेश्चन, हमसे क्वेश्चन मिस नहीं होगी और हमारा आ, हम दूसरों से एज में रहेंगे। हमें बेसिकली क्या करना होता है ना, हमें, हमें अच्छा नंबर लाना होता है, लेकिन हमारा एग्जाम होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, हमें दूसरों से भी थोड़ा सा एज में रहना होता है ताकि हमें अच्छे कॉलेजेस, अच्छे यूनिवर्सिटीज़ मिल जाए। तो हमारा ये सिलेबस था। अच्छा, आशा करते हैं ये आपको अच्छा लगा होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये आप अच्छे से कवर करते हैं तो आपका एग्जाम एक बेनिफिशियल, एक यूनि डायरेक्शन में जाएगा और बेनिफिशियल होगा। अगर इसको हमारे साथ मिलकर आपको कवर करना है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। हमारा डिटेल डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। फिलहाल के लिए थैंक यू, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के थ्रू। धन्यवाद।